हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आप जहाँ पर भी हो स्वस्थ हो, खुशी रहे, खुश रहिए। मैं आपके सामने आज प्रस्तुत करने जा रही हूँ अपनी माँ की के ऊपर लिखी हुई एक कविता, और ये स्पेशली मैं उनकी Shradhanjali के लिए ये कविता मैं सुनाना चाहती हूँ, क्योंकि पिछले साल मेरी माँ का देहांत हो गया था छः फरवरी को, और एक साल पूरा होने वाला है। और और मैं अपनी भावनाओं को, बहुत सारी भावनाएँ हैं जिन्हें आप रोक नहीं पाते, लेकिन कलम के माध्यम से उन्हें थोड़ा सा कागज़ पे उतारने की कोशिश करते हैं। चलिए सुनते हैं ये कविता, और अगर आपको अच्छी लगे मेरी कविता तो आप एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा मेरी माँ के लिए। Maa Tum bahut thak gayi जीवन के इस संघर्ष से। तुमने पूरा जीवन सिर्फ अपना सब कुछ निछावर किया, बिना किसी शर्त के, बिना किसी स्वार्थ के। Maa Tum bahut thak gayi. जीवन के उतार चढ़ाव को देखते हुए, बच्चों को पालते हुए, उनके सपनों को पूरा करने के लिए तुमने अपना सब कुछ समर्पण कर दिया। Maa Tum bahut thak gayi. पूरा जीवन मैंने तुमको सिर्फ दूसरों के लिए काम करते हुए देखा माँ। कभी तुमने पाँच रुपए का सामान ये कह, कहते हुए नहीं खरीदा कि मुझे चाहिए। तुम ऐसी क्यों थी माँ? काश तुम थोड़ा स्वार्थी हो पाती, काश तुम खुद के बारे में सोच पाती। पूरा जीवन मैंने तुमको सिर्फ काम करते हुए देखा। माँ तुम बहुत थक गई। आज मेरा मन ये सोच कर बहुत कचोटता है कि काश थोड़े दिन तुम मेरे पास आकर रहती, बिना किसी चिंता किए खुद को खुद से मिलवाती, अपने से थोड़ा प्यार कर पाती, अपने बारे में थोड़ा सोच पाती। लेकिन तुमने नहीं सोचा कि यह शरीर थक चुका था, वह भी अब वो भी तुम्हारा साथ नहीं, अब वो भी तुम्हें तुम्हारा साथ नहीं देता था, अब वो भी तुम्हारी बात नहीं सुनता था। तुम चाहती थी कि तुम और करो, खूब करो और करती रहो, बस अपने शरीर, अपने मन को बच्चों के पीछे तपाती रहो। लेकिन इस बार इस शरीर ने तुम्हारा साथ ना दिया। Maa Tum bahut thak gayi. सब कुछ अब धुंधला सा दिख रहा था तुमको। तुम खुद को संभाल नहीं पाई माँ। जाते जाते भी बस अपना सब कुछ समर्पण करना चाहती थी, अपना जीवन बस यूं ही अर्पण करना चाहती थी। सिर्फ संघर्ष की ही कहानी बन गई तुम माँ। अपने सारे कर्तव्य तो तुमने पूरे किए, पर अपने बच्चों के लिए तुम अब ख्वाब बन गई, ख्वाब बन गई, ख्वाब बन गई। Maa Tum bahut thak gayi. आशा करती हूँ कि ये कविता आपके दिल को छू पाए, आपकी आत्मा को, आपकी आत्मा तक पहुँच पाए। अगर ऐसा कुछ भी लगता है आपको इस कविता को सुनने के बाद तो एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much everyone, bye bye, take care.